Hello everyone, welcome back to our channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हम अपने फेशियल हेयर को कैसे bleach करते हैं। ये करना बहुत इजी है। bleach हमारे स्किन से डार्क सर्कल, सन टैन और डलनेस को दूर करता है और हमारे स्किन के ऊपर से अनइवन स्किन को वो इवन करता है। bleach करने से हमारी जो स्किन है वो ग्लोइंग एंड क्लीन बनती है। तो स्टार्ट करते हैं हम घर पे bleach कैसे कर सकते हैं। आज मैं आपके सामने जो bleach यूज़ कर रही हूँ वो है फेम की fairness professional gold cream bleach. ये मुझे बहुत पर्सनली पसंद है। मैं जब भी bleach करती हूँ तो मैं हमेशा फेम की ही bleach करती हूँ। इसमें अमोनिया नहीं है जो कि हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा नुकसान देता है। तो आप जब भी किसी भी कंपनी की आप bleach क्रीम यूज़ करते हो तो सबसे पहले उसके ऊपर ये ज़रूर पढ़िए, उस bleach के अंदर अमोनिया नहीं होना चाहिए क्योंकि अमोनिया हमारी स्किन के लिए नुकसानदायक होता है। ये fem bleach जो मैं यूज़ कर रही हूँ, ये मैं बड़ा पैक यूज़ कर रही हूँ इसका, क्योंकि बड़ा पैक लाने का मेरा एक रीज़न ये होता है कि आप अपने फेस के साथ हमेशा नेक को भी कवर कीजिए। फेस की स्किन तो इवन नज़र आएगी, बट अगर कई लोगों के नेक पर भी पैचेस बन जाते हैं, अगर आप सन के कांटेक्ट में जाते हो तो आप देख सकते हो जितना आप गला डालते हो किसी भी टी शर्ट का या, तो वहाँ पर क्या होता है, यहाँ सन टैन का निशान बन जाता है। तो उससे क्या होता है, हमारी जो स्किन होती है वो अनइवन नज़र आती है। तो जब भी आप अपने फेस पर अप्लाई करें तो उसके साथ अपनी नेक को भी कवर करें। ये मैं ये ऐसे बड़ा बॉक्स यूज़ करती हूँ। ये इसकी जो नेट वेट है वो है 212 ग्राम और मुझे ये bleach 220 की पड़ी है। इससे मैं two three times bleach easily use कर सकती हूँ। आप bleach में हमेशा एक या दो महीने का डिफरेंस ज़रूर रखिए। अगर आप किसी मैरिज फंक्शन में जा रहे हो या किसी भी फंक्शन में जा रहे हो और आप चाहते हो कि आपकी स्किन पर इंस्टेंट ग्लो आ जाए तो उसके लिए आप bleach यूज़ कर सकते हैं। एक्चुअली bleach यूज़ हम क्यों करते हैं? कई लोग होते हैं जो अपने फेस पर जो हमें आपके फेशियल हेयर्स होते हैं उनको आप रिमूव नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि आजकल बड़े ट्रेंड में है, लोग अपने फेशियल हेयर को अच्छे से रिमूव कर लेते हैं। बट मैं फ्रैंकली आपसे बात करना चाहूँगी कि आप फेशियल हेयर को ऐसे रिमूव मत कीजिए। तो नेक्स्ट टाइम जब आपकी ग्रोथ आती है तो आपके जो फेशियल हेयर होते हैं वो और ज़्यादा विजिबल होने लग जाते हैं। तो उससे बेटर है कि आपने अगर किसी पार्टी में जाना है तो उससे बेटर है कि आप bleach कर लीजिए। इससे क्या होगा, जो आपके फेशियल हेयर जो ब्लैक कलर के होंगे वो गोल्डन टोन में हो जाएंगे, जो कि आपकी स्किन से बिल्कुल मैच करेगा और बिल्कुल भी आपका जो ब्लैक हेयर्स हैं वो नज़र नहीं आएंगे और जो स्किन है आपकी वो इवन दिखाई देगी। अब मैं आपको बताती हूँ कि इस बॉक्स के अंदर हमें में क्या चीज़ें मिलती हैं और हमें कैसे इस bleach को अपने फेस पर अप्लाई करना चाहिए। तो यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ मैं फेम की प्रोफेशनल गोल्ड क्रीम bleach, जो कि नो एडिड अमोनिया के साथ आती है। यहाँ पर आपको cream, pre bleach cream, bleach powder and spoon आपको इस बॉक्स के अंदर ही मिलता है।
यहाँ पर सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ bleach क्रीम। ये काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में हमें मिलती है। उसके साथ हमें इसके साथ मिलता है एक प्री bleach क्रीम, जिसे हमें bleach करने से पहले अपने फेस पर अप्लाई करना होता है and it is suitable for all types of skin. यहाँ पर मुझे आ, मिला है साथ में पाउडर bleach और यहाँ पर आपको मेजरमेंट के लिए स्पून दिया गया है। जब भी आप bleach क्रीम का मिक्स करें तो हमेशा आपने कांच का बाउल लेना है इसे मिक्स करने के लिए। तो अगर आप इसकी क्वांटिटी देखें, अगर मैं टू स्पून इसमें क्रीम डाल रही हूँ तो उसका एक छोटा स्पून आपने bleach पाउडर डालना है और आपने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद जब आप bleach क्रीम अप्लाई करें तो सबसे पहले अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लीजिए। उसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ प्री bleach क्रीम। आपने पहले इसको अपने फिंगर्स पे अच्छे से एक्टिवेट करना है क्रीम को, फिर अपने फेस पर अप्लाई करना है। तो यहाँ पर मैं अब यूज़ कर रही हूँ वैसलीन, जो कि हमारे जब हम bleach करते हैं, अगर हमारे आईब्रोज़ पर या छोटे छोटे हेयर होते हैं फोरहेड पर, उसको पर, उस पर भी bleach ना हो जाए तो उस फॉर सेफ्टी साइड हम उन पर वैसलीन लगा लेते हैं सो that कि वहाँ पर इसका कलर नहीं आएगा। अपने साइड को, अपने ईयर के कॉर्नर्स पे भी मैंने इसको अच्छे से अप्लाई कर लिया है। अब जब भी आपने इसे क्रीम को, bleach क्रीम को आपने यूज़ करना है तो इसकी जो डायरेक्शन है वो नीचे की तरफ होनी चाहिए। और आप ब्रश की हेल्प से इसे लगाएं, क्योंकि ब्रश से क्या होता है ये थोड़ा पतला पतला अप्लाई होता है हमारे फेस पर। आपने अपने आई से इसे दूर रखना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा ईचिंग या इरिटेशन हो, हो, हो रही है तो आप तुरंत ही इस bleach को साफ़ कर दीजिए। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हो तो पहले एक बार छोटा सा पैच अपने कान के पीछे लगाकर चेक कर लीजिए, फिर आप अगर आपको ठीक लगती है तो आप यूज़ करें। सो गाइस, अब यहाँ पर देखिए कितना अच्छा ग्लो आया, क्योंकि मैंने भी I think two three month के बाद इसे अप्लाई किया था और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा ये। और इसके साथ मैं अब यूज़ कर रही हूँ पॉन्ड्स पॉन्ड्स की मॉइस्चराइज़र क्रीम। इसको लगा के मैं ओवरनाइट छोड़ दूँगी, जिससे क्या है अगर मुझे हल्की सी ड्राइनेस फील हो रही है तो वो क्या होगा, दूर हो जाएगी। और सच में गाइस बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट आया। आप इसे ज़रूर अप्लाई कीजिएगा और मेरे साथ शेयर कीजिएगा। बहुत अच्छी है फेम की गोल्ड bleach ही, आप देख सकते हो बिल्कुल गोल्डन कर दिया इसने मेरे हेयर्स को। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, take care.